बापू, बाइबल के उत्पत्ति विषय का पहले पन्ना में लिखा है इनके भगवान ने कि पहले पृथ्वी बनाई, पहले पृथ्वी बनाई और तीन दिन के बाद इनके भगवान ने सूरज और चांद बनाई। पहले पृथ्वी बनाई, तीन दिन के बाद उनके भगवान ने सूरज और चांद बनाई। बापू, पृथ्वी आज बन गई, तीन दिन के बाद सूरज और चांद बनी, तो सूरज और चांद जब नहीं थे तो दिन और रात कैसे हुआ? और दिन और रात नहीं हुआ तो इनके भगवान यीशु मसीह ने तीन दिन का मैथमेटिक्स कहां से लाया?
प्रभु यीशु मसीह के नाम में आप सबको जय मसीह की। मैं johnson masih। आज आपने वीडियो में देखा कि कैसे इस बाब, बाबा जो है, जिसको बिल्कुल भी ज्ञान नहीं है, जो मूर्ख है, जिसको यीशु मसीह का ज्ञान नहीं है, जिसको बाइबल का ज्ञान नहीं है, जिसको पता नहीं है, उसने जो बात बोली, उसने बोला कि जो पृथ्वी है उनके पर यीशु मसीह ने बनाई, और उसने बोला कि फिर उसने चांद को और सूरज को बनाया। तो उसने, उसका कहने का मतलब यह है कि रोशनी जब नहीं थी तो उसने उसको बाद में बनाया। कहने का मतलब है कि पृथ्वी पहले बनाई और सूरज चांद बाद में। तो उसका जो मतलब है कि सूरज चांद पहले बनाने चाहिए थे, फिर पृथ्वी। इस बाबे को मैं बताने वाला हूं कि बाइबल का जो ज्ञान है वो हर एक के बस की बात नहीं है, क्योंकि ये आत्मिक लोग ही यीशु मसीह के वचन को समझ सकते हैं और किसी का समझना बहुत मुश्किल है, ये कोई समझ नहीं सकता। और लिखा है संसारिक इंसान संसारिक बातें करता है और आत्मिक इंसान आत्मिक बातें करता है। जो परमेश्वर है, यीशु मसीह है, उसने, हम बाइबल में अगर पढ़ेंगे तो उत्पत्ति उसका एक अध्याय उसका चार वचन में लिखा है, और परमेश्वर ने उजियाले को देखा कि अच्छा है, और परमेश्वर ने उजाले को अंधियारे से अलग किया, और परमेश्वर ने उजाले को दिन और अंधियारे को रात कहा, तथा सांझ हुई, फिर फिर भोर हुआ, इस प्रकार पहला दिन हो गया। सूरज चांद है वो परमेश्वर को नहीं बना सकते। सबसे पहली बात तो ये है, परमेश्वर ने सूरज और चांद को बनाया। तो जिसने सूरज और चांद को बनाया उसके लिए रोशनी की क्या कमी है? कोई उसके लिए रोशनी की कमी नहीं है। सिर्फ ये समझने वाली बात है, एक छोटी सी बात है, ज्ञान ना होने से इसलिए आ, ये इंसान ऐसी बात कर रहा है, ये मूर्ख है। और बाइबल में लिखा है मूर्ख का यीशु मसीह जो प्रभु है वो सामना करता है। इसलिए आप सोच समझ के बोलिए तो आप क्या बोल रहे हो किसी के बारे में। आप बिना सोचे समझे कुछ भी किसी के बारे में बोलना बहुत आसान है, और आपको पता नहीं है कि आप ये जो बोल रहे हो इसका इसका रिजल्ट क्या निकलेगा, क्योंकि वो परमेश्वर, वो यीशु मसीह देख रहा है। क्योंकि क्रिश्चियन जो लोग हैं वो खुद नहीं लड़ते, परमेश्वर लड़ता है, वो परमेश्वर के हाथ में छोड़ देते हैं। ऐसा नहीं कि वो डरते हैं, वो माफ करना जानते हैं। वो डरते, क्रिश्चियन किसी से डरते नहीं है। हमें प्रभु ने डर का आत्मा नहीं दिया है, दिलेरी का आत्मा दिया है।
तो जिसने इस आसमान को, इस सूरज चांद सितारों को बनाया है, उसके अंदर कितनी रोशनी है। बाइबल में मूसा, जब परमेश्वर, जब मूसा झाड़ी के वहां पर था तो उसने बोला मैं चेहरा देखना चाहता हूं, लेकिन परमेश्वर ने बोला तू मेरी चेहरे को नहीं दे सकता, क्योंकि अगर तू देखेगा तो अंधा हो जाएगा। इतनी रोशनी है उस परमेश्वर के अंदर, और ये इंसान बोल रहा है कि रोशनी नहीं तो कैसे बनाया। ये मूर्ख लोग ऐसी बात करते जिनको ज्ञान नहीं है। तो मैं यही कहने का मेरा मकसद है कि परमेश्वर महान है और वो रोशनी से भी वो जगत की ज्योति है। उसको किसी चांद सूरज की रोशनी की जरूरत नहीं है, वो खुद रोशनी है। हालेलुया। तो बहुत सारे लोग हैं और बहुत सारे लोग आएंगे जो ऐसे ऐसे क्वेश्चन करेंगे, तो मैं आपको बता रहा हूँ इसका आंसर बाइबल के अंदर है। ये जो बाइबल है इसके अंदर हर एक क्वेश्चन का आंसर है, और आत्मिक इंसान इस बात को समझता है जो पवित्र आत्मा की अगुवाई में चलता है और पवित्र आत्मा बताने वाला उन चीज़ों को। तो ये जो बाबा है जो विरोध कर रहा है, ये जानता नहीं है यीशु मसीह को, इसलिए इसने इतनी बड़ी बात बोल दी है। अगर यीशु मसीह को जानता तो ना बोलता। तो प्रभु इसको क्षमा करे, प्रभु इसको आशीष दे। मैं एक ही बात कहूँगा, हम इसको आशीष देते हैं कि आप जो मूर्ख वाली बातें कर रहे हो इसको छोड़ दीजिए और अपने अपने जो आपका अपना है, अपने जिस चीज़ को आप मानते हो उसमें बने रहें, दूसरों के बारे में मत गलत बोलिए। क्योंकि अगर हम एक कोई आपके लिए गलत नहीं बोल रहा तो आपका भी मतलब नहीं है गलत बोलना। तो एक चीज़ और मैं बताऊंगा कि हर एक चीज़ का समय सौपदेशक में लिखा है, सोने का समय, उठने का समय, बैठने का समय। तो जो दिन और रात बनाया है, दिन में हमें काम करना है और रात को सोने के लिए प्रभु यीशु मसीह ने हमें जो रात बनाई है वो सोने के लिए है। मैं एक उदाहरण आपको दूंगा, जैसे कि एक गाड़ी है, अगर गाड़ी में आप खाली डीजल डाल दो और इंजन ऑयल ना डालो वो नहीं चलेगी। तो उसको ऑयल भी ज़रूरी है और डीजल भी ज़रूरी है। तो ऐसी दिन और रात ये भी दोनों ज़रूरी है। तो इसलिए हर एक चीज़ हर एक टाइम पर सब कुछ ज़रूरी है। और परमेश्वर बहुत महान है, उसके जैसा कोई भी नहीं है। और खुदा आपको बहुत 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 ब्लेस करे और प्रभु में बने रहें। आपकी फैमिली के लिए हम दुआ करते रहेंगे, आपके बिजनेस के लिए, और खुदा आपको बहुत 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 ब्लेस करता रहे। खुदा में बढ़ते रहें। सबको जय मसीह की। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे। God bless you.